81 question में देखे income दिया हुआ, income का ratio 3 is to 4, ठीक है? profit जो दिया हुआ है, profit कितना होगा? किसी भी चीज़ पे 100% profit 100% पे कोई profit होती है तो 1, 17 हो जाएगा क्योंकि 17 है और दूसरा वाला profit जो है 15 हो जाएगा दोनों का cross multiplication करेंगे तो वो expenditure हो जाएगा ऐसे ही 82 question जो है 82 question पे भी चुकि दोनों का जो income है वो 1 is to 1 है तो उसमें profit का ratio लिखेंगे और दोनों का cross multiplication answer हो जाएगा